आज सुबह की ये घटना है जो ये साब निकला है इसे कहते है बैंबो पिटवाइपा है जो की अपने भारत में तो अभी तक मज़े देखने में नहीं आया कि ये कभी मिला हो क्योंकि 100 साल का अनूब हो मुझे 70 साल से फाइदर पकाड़ा मेरे उस्ताथ 30 साल से मैं पकाड़ अपने पहली बरतबा यह निकला है बैंबो पिट वाइपर जिसे रेस्क्यू किया गया है गल्स कॉलेज के पीछे में पार्टर बनें पीडवलीडी के नरवरिय जी परिवार के हां उनकी मिसेश को धन्स कर चुपा था ये फिर उनके परिवार में उनके बच्चे ने फोन वाइपर ऐसे नेट्रल नाम है इसका जेमबो पिट वाइपर यह अधिकतर अपने दक्षिड भारत तरफ अधिकांस पाए जाता है जिसको हमने सर्च कर्च के भी देखा तो उधरी उसका बताया गया कि अपने हां का नहीं पाया था उधरी ज्यादा मिलता है अधिकांस प यह जयत अपने रसल वाइपर नो पायं जाने हैं और यह आज होता है सक आप सक्ल और साइज जेंज फकारा होता है लंबा ओकल अपने सवाइपर अधों मोटा होता और कंव चोटा होता है इसकी लेंधD59 होती है कि इसे अभी को समय रखेंगे फिर उसके बाद पारिश विभाग से संपर करके इसे छोड़ा जाए क्या प्रजाती पाया वह जानी वाली है नहीं अब सुरक्षा के हिसाब से वह कहां छोड़वाते हैं तो इसे रिलीज कर दिया जाए मेरे अपने जीवन के लिए तो जाए ये बता क्या है क्या कर रहते है मैं अपने घर में गार्डन में काम गरी थी तो मुझे सापने का आए रिन वाइपर बोलते है इसको और एक लड़का है तो अ काथे से जुशन और अपक खाते है से 10 मिट के अंदर एवां कुटे लोग साथ हॉस्पीटल आगार हूँ अपने घर में गार्दन में काम को रहे था है तो मुझे साथ्टाइए शार्टन में जुपके बता है ते शेयर अग्या। प्रिजार कितना भी अजय है अगरा हम इंदे उनकी बाते हैं हाँ हाँ बिल्कुल एक्चली में यह है ना इसको बैंबू पिट वाइपर गोलते हैं और यह ग्रास स्नेक की नाम से भी जाला जाता है और हर्याली में रहता है तो अपन लोग पहचान में पाते कि यह साप है और यह अधिकतर व्रॉग चूहा खाता है और हीमन के नेचर के ज्यादा नस्दिक रहता है यह और अधिकतर यह नौर्टीस्ट और साउदन इंडिया में पाया जाता है हां यह बड़ी अच्रच की बात है क्योंकि यह इसका यह जगय तो नहीं है लेकिन इन जनरल जो हम लोग ने पढ़ा है तो यह अधिकतर उधर ही पाया जाता है हां यह एक्षिल में नौन पॉजनस है इसमें कोई दरने वाली बात नी है की पाटलिया तो आप क्या करेंगे इसका ट्रीट्मेंट अधिकतर दर के मज़ा था फिर से मरते अधिकतर अधिकतर